इलेवन से कोई भी नंबर को फटाफट कैसे मल्टीप्लाई करेंगे, चलिए देखते हैं। इलेवन लेंगे, इलेवन इंटू कोई भी number four five six seven eight nine two four. चलो इसको कैसे करेंगे, पहले आपको क्या करना है, फर्स्ट नंबर ऐसे के ऐसे ही लिखना है, फिर बाद में एक एक करके पीछे से ऐड करके लिखते जाना है। Four plus five nine, six plus five eleven. जब आपको दो डिजिट आते हैं तो एक ऊपर एक नीचे लिखना है। फिर बाद में सिक्स प्लस सेवन थर्टीन, एक ऊपर एक नीचे। फिर बाद में एट प्लस सेवन फिफ्टीन, एक ऊपर एक नीचे। फिर बाद में एट प्लस नाइन सेवनटीन, एक ऊपर एक नीचे। नाइन प्लस टू इलेवन, एक ऊपर एक नीचे। फिर बाद में फोर प्लस टू सिक्स। हो गया एडिशन। अभी आपको लास्ट नंबर जैसे कि वैसे ही लिखना है। अभी ऐड करना है यहाँ से four six one eight six four two ten and five, ये कुछ नहीं है। सो हो गया इसका आंसर। देखिए हमने बहुत ही जल्दी कर लिया। एक और नंबर लेंगे, eleven into five two three seven six eight nine two five seven six six five three two. चलिए हम इसको मल्टीप्लाई करेंगे, जैसे कि मैंने बोला है फर्स्ट नंबर जैसे कि वैसे ही लिखेंगे। नेक्स्ट आपको पीछे से ऐड करते जाना है, seven plus five plus two seven, फिर बाद में टू प्लस थ्री फाइव, फिर बाद में सेवन प्लस थ्री टेन, दो डिजिट एक ऊपर एक नीचे, फिर बाद में सिक्स प्लस सेवन थर्टीन, एक ऊपर एक नीचे, फिर बाद में एट प्लस सिक्स फोर्टीन, एक ऊपर एक नीचे, फिर बाद में नाइन प्लस एट सेवनटीन, एक ऊपर एक नीचे, फिर बाद में टू प्लस नाइन इलेवन, एक ऊपर एक नीचे, फिर बाद में five plus two seven, single digit वैसे के वैसा ही, सेवन प्लस फाइव ट्वेल्व, एक ऊपर एक नीचे, फिर बाद में सेवन प्लस सिक्स थर्टीन, एक ऊपर एक नीचे, फिर बाद में फाइव प्लस सिक्स इलेवन, एक ऊपर एक नीचे, five plus three eight, single digit जैसे के वैसा, टू प्लस थ्री फाइव और लास्ट डिजिट वैसे के वैसा। अभी ऐड कीजिए two five eight one, three plus one four, two plus one three, seven plus one eight, one जैसे का वैसा, seven plus one eight, four plus one five, three plus one four, one one plus zero one, five plus one six, seven five. इतना बड़ा नंबर हमने चुटकी में कर लिया। अभी आपका टर्न है, आप कीजिए इसका वैल्यू और मुझे इसका आंसर कमेंट सेक्शन में बताइएगा। Thank you.